Guys, welcome to my channel Nilu's Creativities. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक रेसिपी ही लेकर आई हूँ। ये रेसिपी है पनीर की रेसिपी, आप लोग अब तक तो समझ ही गए होंगे। तो आज जो मैं आपके लिए पनीर की रेसिपी लेकर आई हूँ ये है dahi paneer. पनीर के तो ढेरों सारे डिश होते हैं, बट ये dahi paneer बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा यम्मी होता है। इसे आप लंच में, डिनर में कभी भी सर्व करें, सबको पसंद आता है। और उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को ये डिश और या मेरे बनाने का तरीका आप लोगों को पसंद आए, आप लोगों के लिए यूजफुल हो। अगर आप लोगों के लिए पसंद आए, यूजफुल हो तो प्लीज़ मुझे बताना ज़रूर। तो और ज़्यादा लेट नहीं करते और चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ।
तो गाइस, सबसे पहले हमें पनीर ले लेना है। ये मेरा वज़न में 250 ग्राम पनीर है। हमें इसे बड़े बड़े पीसों में कट कर लेना है। और ये बड़े से बाउल में मैंने 4-5 चम्मच दही लिया है और इसमें आपको 2 चम्मच बेसन मिक्स करना है। बेसन ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, बस 2 चम्मच ही ज़्यादा है। और इसमें मैं थोड़े से मसाले भी ऐड करूँगी। ये नमक, ये हल्दी और 1 चम्मच जीरा पाउडर है, हाफ चम्मच गरम सॉरी Rad chilli powder है और हाफ चम्मच मैंने चाट मसाला मिक्स किया और थोड़ा सा kasuri methi मिक्स कर रही हूँ। अगर अवेलेबल हो तो आप डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं या इसकी जगह पे हरा धनिया भी डाल सकते हैं। ये मेरा बैटर थोड़ा गाढ़ा था तो मैंने 2 चम्मच पानी डाल के उसे पतला कर लिया। और देख सकते हैं मैंने इन ऐसे PC's में कट किया है पनीर को। अभी पनीर बहुत हार्ड है, बट जब मैरिनेट होने के बाद ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा। इसे आपको मी इसमें डिप करते समय थोड़ी सी सावधानी के साथ करना है कि पनीर टूटे नहीं। हाथों की हेल्प ना ले, चम्मच से ही करें। और ये मेरा अब ये 20 मिनट हो चुका है तो ये मैरिनेट भी हो चुका है। और तब तक मैंने सारी तैयारियां कर ली। ये मैंने 2 बड़े साइज़ के प्याज को बारीक काट लिया है। ये मेरा baby onion है, ये मैं ऐसे ही डालूँगी पूरा। आपके पास अवेलेबल हो तो आप डालें, ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट आप स्किप ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आपके पास मीडियम साइज़ का हो तो आप ऐसे 2 हिस्सों में कट कर लें। ये मैंने 2 टमाटर की प्यूरी बना के रखी है। ये लहसुन का पेस्ट है। ये 4 हरी मिर्च है, मैंने लंबे लंबे कट कर लिया है। अदरक के भी स्लाइस ले लिए हैं लंबे लंबे, मैंने इनको पीसा नहीं है, ऐसे ही डालेंगे। और ये मसालों में मैंने 1.5 चम्मच जीरा पाउडर लिया है, हाफ चम्मच धनिया पाउडर है, धनिया पाउडर कम यूज कर रही हूँ, Rad chilli powder, 1 चम्मच गरम मसाला, हल्दी एंड नमक, ये सब आवश्यकता अनुसार ही देना है आपको।
इसमें से आप कुछ भी मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये मेरा पैन गर्म हो चुका था तो मैंने ऑयल डाला और यहाँ एक चम्मच घी यूज कर रही हूँ। घी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, ना चाहें तो ना भी डालें, और घी से थोड़ा सा अच्छा टेस्ट होता है। पनीर के साथ घी या बटर का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है। तो आपको इसी तरह सारे पनीर पहले फ्राई करके निकाल लेने। पनीर को अच्छा सा फ्राई करना है, डीप फ्राई। और ये फ्राई होने के बाद बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, एक बिल्कुल मुलायम। तो ये देख सकते हैं मेरा, मैं इसी तरह सारे पनीर फ्राई करके निकाल लूँगी। और इसी ऑयल में हम सब्ज़ी भी बनाएंगे। मैंने ये जीरे का तड़का लगाया और ये तेज़पत्ता, और हमें अब प्याज ऐड करना है। ये मैंने प्याज ऐड कर दिया है। ये प्याज मेरा एक मिनट भुन चुका था, तो इस टाइम पे मैंने हरी मिर्च और अदरक डाल दिया। और हमें अब इसे अच्छा सा गोल्डन करना है। और ये प्याज मेरा भुन चुका था तो मैंने ये baby onion डाल दिया इसमें। baby onion को फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना, जस्ट ये दस सेकंड सौटे करना है। तब तक हम इधर मसाला मिक्स कर लेते हैं। लहसुन के पेस्ट में ही मैं सारे मसाले ऐड कर दूंगी। हमें सारे मसाले एक साथ ही फ्राई करने हैं। बस गरम मसाला हाफ़ ऐड करूँगी अभी और हाफ़ मैं बाद में डालूँगी। और नमक हमें अभी बिल्कुल भी नहीं डालना है, नमक हम बाद में डालेंगे। और मैं इस टाइम पे इसमें मसाला ऐड कर रही हूँ। सारे मसाले एक साथ ही आप ऐड कर दें। और ये baby onion हमारे मसाले के साथ फ्राई भी होगा और वो पक भी जाएगा अच्छा सा। वो लुक वाइज भी अच्छा लगता है और उसका टेस्ट भी अपने आप में वो काफ़ी टेस्टी होता है। तो मैंने इस टाइम पे इसमें और ये मेरा मसाला भुन चुका था, हमें इसे ढककर दो मिनट पकाना है।
टमाटर की प्यूरी ऐड करके तो।
और ये मेरा दो मिनट पक चुका है, देख सकते हैं ऑयल भी छोड़ रहा है मसाला। तो इस टाइम पे हमें इसमें नमक और गरम मसाला ऐड कर देना है जो हमने रखा था। और थोड़ा सा हरा धनिया भी इस टाइम पे ऐड करना है। और फिर से आपको इसे थोड़ा सा और अच्छे से पकाना है। देख सकते हैं ऑयल छोड़ रहा है मसाला, मतलब मसाला हो चुका है। तो इस टाइम पे मैं फ्लेम को कम करके मसाले को थोड़ा सा ठंडा करके मैंने दही ऐड किया। बस एक चम्मच ही मैंने दही लिया था, उसे पानी के साथ मैंने फेंट लिया। और इस टाइम पे अब मसाला भी भुन गया, तो मैंने ग्रेवी के लिए पानी डाला इसमें। ग्रेवी आप थोड़ा सा डालें क्योंकि जब आप सब्ज़ी मिक्स करते हैं तो वो उसे एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये मेरा हो चुका था, तो मैंने पनीर अभी ऐड किया। और पनीर ऐड करने के बाद बिल्कुल आप हल्के हाथों से चलाएं, ज़्यादा उसे ना परेशान करें। सब्ज़ी को <laughs> परेशान करने से सब्ज़ी भी परेशान हो जाता है।
देख सकते हैं गाइस, इसे ठंडा होने के बाद इसका कलर ज़बरदस्त आता है, बहुत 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 ही सुंदर सा कलर भी आता है। और ये देख सकते हैं प्याज भी हमारा पक चुका है। और मैं गैस को बंद करके इस टाइम पे इसमें हरा धनिया डाल दिया। और ये दो मिनट बाद लुक देख सकते हैं और ठंडे होने के बाद तो और भी सुंदर सा लुक आता है। तो अब ये मेरा हमारा सब्जी सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे ज़रूर बनाएँ और आपको कैसा लगा इसका अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें आप। इसे आप चावल के साथ बनाएँ, जीरा राइस के साथ बनाएँ, नान के साथ बनाएँ, किसी भी तरह से बना सकते हैं। बहुत ही बहुत ही बहुत ही टेस्टी लगता है। देख सकते हैं इसे ठंडा होने के बाद इसका कलर बहुत ही बिल्कुल।
मेरी आज की dahi paneer की रेसिपी उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को पसंद आया, आप लोगों के लिए यूजफुल हो। तो गाइस यहाँ पर मैंने पाँच से छः लोगों के लिए बनाया है तो मैंने इतने मसाले यूज किए। आप अगर कम लोगों के लिए बना रहे हैं तो इसलिए मसाले की क्वान्टिटी थोड़ी सी कम कर ले, प्याज की भी क्वान्टिटी थोड़ी सी कम कर ले, या पाँच से ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा कर लें। आप इसे थोड़ा सा ड्राई फॉर्म में भी रख सकते हैं या थोड़ा ग्रेवी के साथ रख सकते हैं। मेरे घर में थोड़ी सी ग्रेवी पसंद की जाती है, इसलिए मैं ग्रेवी रखती हूँ। आप बिल्कुल अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। आप इसे नान के साथ, चावल के साथ, रोटी के साथ भी सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। तो और आशा करूँगी कि आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई है। तो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और सोया चंक्स की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई थी, पर्सनली मेरे पास कॉल भी आया था कि अच्छा लगा, तो उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू. और उम्मीद करूँगी कि ये रेसिपी भी आप लोगों को बहुत पसंद आए, अच्छा लगे। तो आज के लिए तो मैं बस इतना ही बोलूँगी, बाय।